तो वीडियो के इंट तक देखना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है इंड शोरूम का डिटल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो सबसे पहले आपको दो कलर ओप्शन हम लोग दिखाते हैं उसके बाद फिर जो आप लोग थमनेल में देख रहें तो उस कलर पर दिखाएंगे चलो वीडियो स्टार्ट करते है तो एक यह कलर ओप्शन है रेड कलर का और यह वाले बीडियो के लिए तो इस पर वीडियो चलते हैं दूसरा एक कलर ओप्शन हमारे पास है यह ब्लैक नहीं यह ब्लू है देखो यहाँ पर कॉर से ब्लू कलर का और इसका ग्राफिक आप देखे रहे हो नियॉन में जो चमक रहा है लाइट पॉट रहे है तो यह भी एस्पी 125 और यह वाला भी डिस्क वेरियंट है कंप्लेट आप देखो सो इसको थोड़ा से लाइट में लगा कि आप लोगो दिखाते हैं कंप्लेट ग्राफिक वगरा जैसे इसका देखो नियॉन ग्राफिक और इसका एक फोटो लेते हैं यह दो ऑप्शन होगे हमारे पस रेड ब्लू और भी एक और हम लोग आपको दि एंड वीडियो देखते हूं फोन में ही नहीं डिलेट हो चुका पता नहीं क्या हुआ और फोन बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है तो क्या कर सकते हैं फिर से शूट कर रहे है यार शिट मैन मन करता है फोन पटक दे सब ख्यार इनिविल्ज एस्पी 125 आपको पता है वन ओप 23 में न्यू इसमें एड़ाउन किये गए वह है रिगार्डिंग इसके इंटर्नल चेंज ओबीडी टूस इसमें आपको दे दिया गया है तो आपको पता है ओबीडी टूस बहुत जादा रिफाइन कर दे रहा है इंजन को और पॉलिशन नॉम्स जो होते है न थोड़े से को प्रोटेट करते हुए आपका समझ जो उस टाइब का इसका इंजन डेवलोप किया गया है और इट्वेंटी इसके एक्स्टर्नल चेंज आपको नहीं दिखेंगे जस्ट आप यहां पर देखो एक इट्वेंटी का स्टिगर दिखेगा आपको तो इट्वेंटी इसमें प्रोवाइट कर दिया गया मतलब कि इथेनॉल फ्यूल से वाली बाइक चल सकती है जैसा फ्लेक्स पेट्रोलियम आपको पता होगा पेट्रोल प्लस एथेनॉल तो वह सब इसमें कंप्लीट कंपैटिबल कर दिया गया स्टार्टिंग करते इसके फ्रंट से फ्रंट में आपको दिया है कंप्लीट मैट में है और फोक्स वगरह में आप देखोगे रिफ्लेक्टर्स वगरह आपको प्रोवाइट कियेंगा है बागी टायर्स की बात करें सीएट का टायर एटी बाई हंडिट का टायर है 18 इंचेस का एलॉई विल है यह वाला ड्रम वेरियंट है इसके दो विरियंट आते हैं डिस्क एंड ड्रम तो जो डिस्क वेरियंट है वह आपका 240 mm का डिस्क आपको फ्रेंट में मिलता है और जो ड्रम वेरियंट है रियर एंड फ्रेंट दोरों में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेकिंग मिल जाता है और जो डिस्क एंड ड्रम है उसमें इसके pricing variant different है बतलब जो डिस्क का एक शुरू में वह है 88,918 रुपीज और जो ड्रम का है वह है 84,918 रुपीज बाकी बाद यह तो होगे complete front का and disc and drum का और graphics अगर आप लोग साइट से देखोगे तो comment section ने बता हमें graphic कैसा लग रहा है और features की बात कर इसमें silent start feature है ESP दिया हुआ enhance smart power और complete bulky tank है यार बहुत ही खुपसूरत लगती है Honda की one of the most refinable engine बनती है आपको जैसे पता होगा है यह वाली bike भी बहुत refined है आते हैं इसके handle setup पे single handle आपको provided है Honda को logo दिख जाता है handle में आपको kill switch ignition एक साथ दिख रहा है और side में right left indicators horn हो गया and pass light clutch हो गया brake हो गया और looking mirrors जैसा हमें मिलते हैं fully digital instrument cluster है तो जैसे देखो on कर रहे स्पीड के साथ सथ अपको gear position indicator भी बता रहा है टाइम भी बता रहा है last range कितना आपकी bike चलीगी वह भी बताएगा उसके बाद आपको side shine indicate कर रहा है neutral light है साथ-साथ आपको trip by trip भी and mileage भी कितना है वह भी बताएगा तो चलो एक देखो कि noisy less start feature है मतलब silent start कि यह जो आप सुन रहे हो कि बाइक स्टार्ट इसलिए नहीं हो पारी भाई क्योंकि इसमें low fuel है फिर से बता दे रहूं और कोई दिक्कत नहीं है लेकिन हाँ आप लो silent start feature करे सुन सकते हो कि कितना low voice के साथ बाइक स्टार्ट होता है इसके करन भी हम लो आपको front head lamp जैसे देखो LED में है आपको दीखर होगा भाई इतना sunlight है कि यहां पर समझ बनिया रहा है लाइट जल रहा है कि नहीं चल रहा है देखते हो reflect कर रहा है कैमेरे कुर्ते पर कहीं नहीं reflect कर रहा है तो light थोड़ा से visible आपको दिखेगा right left indicators आपको complete description आपको मिल जाए वीडियो के description पर आपके booking होगारा करा सकते हो और इसमें self के साथ साथ आपको kickstart को भी option है तो अगर आपकी battery dead हो जाती तब आपको कोई दिखकत नहीं है वाई self मारो ना मारो kick मार के start करो लेकिन हाँ battery के care जरूर करना भाई और भाई मेरा phone इतना ज्यादा हीट हो जारा नहीं कि आगर record नहीं कर पा रहा है मेरे को धर लग रहा है फिर से record करते करते कहीं दिखकत ना हो जाए खेर anyways आते अब इसके engine पे तो आपको 123.9 cc का engine मिल जा रहा है 4 stroke 10.87 ps का power and 10.9 newton meter का torque पो provide करती है भाई Honda के engine है काफी refine engine catcan complete visible है exhaust note complete mad black में bend pipe से लेकर end तक और chrome आपको यहाँ पे देख सकते हो है फिर में जरूर बताओ एस पी 125 यह वाली तो ब्लू का ग्राफिक है रेट का and और जो ब्लू है जो ब्लैक दिखता है उसके भी हमनों आपको ग्राफिक दिखाया अंडा का बैजिंग वगर कंप्लीट और opposite साइट से आपको दिखाते है भाई टैंक की अगर बात करें तो टैंक काफी ज़्यादा बल्की टैंक है टैंक में आपको लोगो और मैक्सिमाम ग्राफिक दिख जाएंगे और टैंक में ही आपको एक्स्टेर्नल चेंज आपको पता चलेगा जो आपका इट्वेंटी का स्टिकर है बाकी कंप्लीट मैट में टैंग 11.2 लिटर्स का टैंग कैपेसिटी आपको दिख जा रहा है और कंपनी क्लेम करती है 65 का माइलेज और बहुत ही कोई को 70 का मिलता है लेकिन हम लोग बुलेंगे 60 प्लस माइलेज आप समझ जो आपको कंप्लीट प्रोवाइड हो जाएगा होंडा का लोगो हो गया स्पी 125 इंजन का डैमेंशन अम लोग ने आपको बताया और बाकी डैमेंशन की बात करें लाइक हाइट वगयर 790 mm का सीट हाइट है 160 mm का ग्राउंड क्लेरंस और 116 kg की आपकी यह वाली बाइक है तो बेसिकली यह हो गया कंप्ली डिस्क्रिफ्ट algorithm थोड़े बहुत आपको यहां पर कार्बन टाइप की फिनिश दिकेंगे यह से यहां तिक रहोगा अलिकी आपको पता कार्बो फिनिश कितने का आता है बहुत महांगा आता लेकिन इस पर थोड़े बहुत मिल रहा है आपको और साइट स्टेंड हो गया गियर हो गया होंडा का बैचिक आपको यहां पर दिख जाएगा इंजन पर बाकी चेन की बात करें तो चेन कंप्लीट भाई आपको कवर मिल रहा है तो बारिश वगरह में कोई दिक्कत नहीं होने वाली कि चेन आपको बार-बार साफ करना पड़ेगा साइड स्टैंड में स्टैंड दोनों दिख रहा है फुट पर जैसे मैंने बता है लॉक और डूल स्प्रिंग सस्पेंशन आपको रेड में दिख रहा है सीट खोलने को आपको यहां सी दिख जाएगा ग्राफिक पूरी टेल तक है सिंगल सीट है तो अच्छी का से जगे मिले की पिलियन को बैठने के लिए और बाकी लेड़ी के लिए अगर आपको ममी वगयरा बैठती तो उनके लिए फुटरस्ट हो गया एंड यह आपका प्रोटेक्शन हो गया एक टेल दिखाते है आपको टेल एक बार बज़र इसका बज़ेगा बाई एक बार हॉन भी सुन लो आरे लिए ये रभाई कंपलीट तके इल एंड इंडिकेटर बज़े बबखाब हो गया कंपलीट कि इस सीट से कर बात करें तो रेयर में हमें डिस्क जो डिस्क वाले ऐडिशन हैं जो डॉनों आपको डॉनnova Oak Sum कम्प्रेट बाइक का डीटेल स्पाइक का वॉक अरूंड हाले कि मेरे को दुबारा शूट करना पड़ रहा है इस गर्मी में और आज लास्ट हमारा रोजा है तो आज रोजा रखके शूट कर रहे ना भाई थोड़ा से तकलीफ हुआ जैसे मेरे को पता चला की बाइक का वीडियो बनानी है वह तो मेरी फोन की दिक्कत थी आप लोग कमेंट सेक्षिन बताओ आप लोग को यह वाली मोटर सेकल कैसे लगी कंप्लीट ट्वेंटी ट्वेंटी ट्री एडिशन की स्पी वन ट्वेंटी फाइव है और इसका भी अच्छा खासा ब्लू हो गया और शौर्य होंडा में तीनों कलर अविलेबल है बुकिंग कराना पड़ेगा आप लोग को क्योंकि अभी जब मैं वीडियो बनाने आया था तब हुआ यूं कि मेरे को बोलागी कि बाइक एक भी नहीं है फिर पता चला बुकिंग्स में बाइक है जो कि आज डिलीवर हो जाएगी लेकिन डिलीवर नहीं हुई है लेकिन हम लोग ने वीडियो बना लिया आप लोग के लिए तो चलो हमें लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू करना थैंक यू फो वाचिंग कीप सपोर्टिंग राइड हाट राइट सेव स्टेश सेव और आज हम लोग हम लोग ने बता दिया तो चलो वीडियो एंड करते हैं थैंक यू एंड हाँ भाई हांड़िट के करवाद हमारे चलो बाई बाई